नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शासन द्वारा वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पर जारी कर दिया गया। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, हेडिंग आप सभी लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है कार्यालय अधिशास्ता बुंदेलखंड शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय सागर। तो दोस्तों Bundelkhand medical college Sagar, Sagar medical college द्वारा RECRUITMENT यहाँ पे जारी कर दिया गया। 21 दिसंबर 2021 को ये जानकारी ऑफिशियली आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी गई। पैरामेडिकल कैडर के अंतर्गत अलग-अलग POST यहाँ पे शामिल की गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ जो POST यहाँ पे जो इंक्लूड की गई, कुल मिला के छः अलग-अलग तरह के पद यहाँ पर आएंगे। नंबर ऑफ Vacancy मीन्स कुल मिला के कितने पद हैं, तो आप सभी को बताना चाहता हूँ चौदह पद इसमें आप पे शामिल किए गए। इसमें मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन वैकेंसीज के लिए आप सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप पे कवर करेंगे। अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट क्या रहेगी, POST वाइज कितनी क्या Vacancy यहाँ पे शामिल की गई, age limit, qualification, salary package, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है। लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। और मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब करके रख लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पैरामेडिकल कैडर के अंतर्गत ये POST यहाँ पे शामिल की गई और इसके लिए आप लोग अप्लाई करेंगे। डायरेक्टली मैं आपको यहाँ पे Vacancy टेबल की ओर ले चलता हूँ, कितनी क्या POST है, कौन सी POST है। तो यहाँ पे पदों का विवरण आप लोगों को दिया जा रहा। तो सबसे पहले आप सभी लोग यहाँ पे सारे पद देख लें, फिर मैं आपको क्वालिफिकेशन के बारे में, योग्यता के बारे में जानकारी दूंगा। तो कुल मिला के इसमें सोलह पद हैं। पहली जो POST है यहाँ पे देख सकते हैं, स्पीच थेरेपिस्ट की यहाँ पे रहने वाली है और यहाँ पे दोस्तों एक पद यहाँ पे स्पीच थेरेपिस्ट का यहाँ पे शामिल किया गया। तो अनरिजर्व में ओपन कैंडिडेट के लिए यह Vacancy है। इसके बाद दोस्तों अगली जो POST यहाँ पे जो शामिल की गई ये फिजियोथेरेपिस्ट के लिए यहाँ पे रहेगी। फिजियोथेरेपिस्ट के लिए भी एक पद यहाँ पे शामिल किया गया और ओबीसी कैंडिडेट में ओपन मीन्स मेल कैंडिडेट के लिए यह Vacancy यहाँ पे रहेगी। अब बढ़ जाते हैं अपनी अगली जो POST है, तो देख सकते हैं अगली जो POST है थर्ड नंबर की TB and chest disease health visitor की ये POST यहाँ पे रहने वाली है। इसमें भी यहाँ पे एक पद यहाँ पे शामिल किया गया अनरिजर्व से ओपन कैटेगरी के अंतर्गत। इसके बाद दोस्तों अगली जो POST यहाँ पे जो शामिल की गई ये फार्मासिस्ट ग्रेड टू के लिए है और ये बैकलॉग की Vacancy यहाँ पे शामिल की गई। और इसमें देख पा रहे हैं आप लोग फार्मासिस्ट के पाँच पद इसमें आप पे शामिल किए गए। शेड्यूल कास्ट में दो पद हैं, शेड्यूल ट्राइब में दो पद हैं और ओबीसी में एक पद यहाँ पे शामिल किया गया। और यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज इन्फॉर्मेशन भी मिल गई। और इसके बाद दोस्तों देखिए अगली जो POST है फार्मासिस्ट की यहाँ पे रहेगी। फार्मासिस्ट की यहाँ पे ग्रेड टू, इससे पहले जो फार्मासिस्ट की Vacancy थी वो बैकलॉग की थी और यहाँ पे एक और Vacancy यहाँ पे फार्मासिस्ट की यहाँ पे शामिल की गई। तो अनरिजर्व में दो पद हैं, ओबीसी में एक पद है, शेड्यूल ट्राइब में एक पद है और शेड्यूल कास्ट में यहाँ पे एक पद यहाँ पे रहेगा। तो कुल मिला के पाँच पद यहाँ पे शामिल किए गए और ऊपर जो है आप लोगों को पाँच पद यहाँ पे शामिल किए गए। तो करीब करीब फार्मासिस्ट की POST के लिए दस पद यहाँ पे रहेंगे। अब बढ़ जाते हैं अगली जो POST है ये ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की यहाँ पे रहेगी और दो पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए, एक पद ओबीसी में, एक पद यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पे शामिल किया गया। इसके बाद दोस्तों क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की यहाँ पे Vacancy है, एक ही पद इसमें यहाँ पे शामिल किया गया अनरिजर्व कैटेगरी में। और दोस्तों ये Vacancy की जानकारी आपको मैंने प्रोवाइड करा दी। अब मैं आपको बता देता हूँ अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या योग्यता मांगी जा रही। तो SALARY पैकेज दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको बता दिया गया, ये वाले कॉलम में पद का नाम बता दिया गया है, योग्यता आपको क्या क्या चाहिए तो ये वाले कॉलम में जानकारी दे देंगे। तो जल्दी से मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे कि देखिए स्पीच थेरेपिस्ट की POST है, ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी में, और स्पीच थेरेपिस्ट का यहाँ पे टेक्नीशियन या फिर स्नातक कोर्स अगर आपके पास है तो बिल्कुल अप्लाई करें। और इसी फील्ड से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पे काउंसिल का रजिस्ट्रेशन भी चाहिए। इसके बाद दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट की यहाँ पे Vacancy है और चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये करीब करीब आपको यहाँ पे SALARY मिलेगी, बयालीस सौ रुपये का ग्रेड पे है। और मान्यता प्राप्त संस्था से आपका फिजियोथेरेपी में स्नातक कोर्स होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड भी हो। इसके बाद TB and chest health disease यहाँ पे जो विजिटर की POST है बीस हज़ार दो सौ रुपये आपको SALARY मिलेगी, चौबीस सौ रुपये का ग्रेड पे है। इसमें जो भी कैंडिडेट्स ट्वेल्थ क्लास पास हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें। M P W, L H V, A N M, health worker का कार्य अनुभव है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके पास इसी फील्ड में हेल्थ एजुकेशन में उच्च शिक्षा प्राप्त है, TB and chest health visitor पाठ्यक्रम मान्यता प्राप्त आपके पास डिग्री है या फिर डिप्लोमा है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो उसमें Anm वाले Vacancy भी यहाँ पे शामिल की गई, तो Anm वाले कैंडिडेट भी इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। M P W, L H B, health worker सभी को यहाँ पे कार्य अनुभव होना जरूरी है, तभी आप लोग यहाँ पे इस POST के लिए अप्लाई करेंगे। इसके बाद फार्मासिस्ट ग्रेड टू की POST के लिए बीस हज़ार दो सौ रुपये आपको यहाँ पे SALARY मिलेगी, चौबीस सौ रुपये का आपको यहाँ पे ग्रेड पे है। ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास हो, बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण हो फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट में। इसके बाद फार्मासिस्ट की डिग्री है, डिप्लोमा है, कहने वाली बात है बी फार्मा और डी फार्मा कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें। मध्य प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड होना भी जरूरी है। इसके बाद ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की यहाँ पे Vacancy है, चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये SALARY मिलेगी, अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे है और इसी फील्ड में आपको यहाँ पे डिग्री चाहिए ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की मध्य प्रदेश पैरामेडिकल काउंसिल के अंतर्गत आप लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड भी हो। इसके बाद अंत में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की यहाँ पे Vacancy है, चौंतीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे SALARY मिलेगी, चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये, बत्तीस सौ रुपये का ग्रेड पे भी है। और मनोविज्ञान में कम से कम सेकंड क्लास अगर आपके पास स्नातक डिग्री है, ग्रेजुएशन डिग्री है, तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी दी। अब दोस्तों एज लिमिट के बारे में भी इंफॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। तो यहाँ पे 18 वर्ष कम से कम आपकी न्यूनतम आयु रखी गई, 18 वर्ष से कम आपके यहाँ पे आयु ना हो। और जो अनरिजर्व के कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं तो 40 साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई। Schedule caste, schedule tribe, OBC, शासकीय निगम, मंडल, स्वशासी संस्था के कर्मचारी, नगर सैनिक, निःशक्तजन, महिला किसी भी कैटेगरी की हो, आप लोग 18 से 45 साल तक आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो अप्लाई आपको दोस्तों एमपी ऑनलाइन के माध्यम से करना है। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जो वेबसाइट है एमपी ऑनलाइन का portal M P online dot G O V dot in, तो इसके माध्यम से आप लोग ऑनलाइन आवेदन आप लोग यहाँ पे करेंगे। और दोस्तों इसके लिए आपको फ़ीस का पेमेंट भी करना होगा। तो कितनी फ़ीस आपको पे करनी है या ऑनलाइन फ़ीस आप लोगों को यहाँ पे पे करनी होगी। तो आवेदन शुल्क आपको यहाँ पे बता दी गई, एक हज़ार रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना है, जो यहाँ पे अनरिजर्व और ओबीसी वाले कैंडिडेट यहाँ पर रहेंगे। शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब ओबीसी जो कि एनसीएल वाले कैंडिडेट्स हैं, और अनारक्षित जो भी हैं ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स, आपको आठ सौ रुपये का फ़ीस का पेमेंट करना है। ऑनलाइन आपको ये फ़ीस का पेमेंट करना होगा एमपी ऑनलाइन के पोर्टल के माध्यम से। इसके लिए दोस्तों आप लोग जो है यहाँ पे एग्ज़ाम देंगे, आपका जो सिलेक्शन है एग्ज़ाम के बेसिस पर रहेगा, लिखा भी हुआ है पैरामेडिकल के पद पर लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करने हेतु मापदंड। तो दोस्तों आपकी लिखित परीक्षा ली जाएगी, आपका एग्ज़ाम यहाँ पे लिया जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे सिलेबस भी बता दिया गया है। तो जो भी आपके यहाँ पे POST है आप लोग यहाँ पे सिलेबस देख लें, आपको यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन सिलेबस की प्रोवाइड आपको यहाँ पे करा दी गई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कब से कब आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 21 दिसंबर 2021 से ये फॉर्म भरना यहाँ पे शुरू हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन करने की जो लास्ट डेट है 19 जनवरी 2022 यहाँ पे रहेगी। तो 19 जनवरी 2022 तक आप लोग अप्लाई कर दें। आप लोगों का जो एग्ज़ाम है 19 फरवरी 2022 को आपका यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा और परीक्षा जो है निर्धारित शहर पे होगी। तो एक ही परीक्षा का यहाँ पे केंद्र है, भोपाल में ही आप लोगों की ये परीक्षा यहाँ पे ली जाएगी। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की। पैरामेडिकल कैडर के अंतर्गत मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग में ये Vacancy यहाँ पर रिलीज़ की गई और बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर में ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी कर दिया गया। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें।
और दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ साफ यहाँ पे लिखा भी हुआ है, शासकीय, अशासकीय, स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय एवं अन्य मान्यता प्राप्त संस्था महाविद्यालयों से संचालित पैरामेडिकल कोर्स से उत्तीर्ण उम्मीदवार। तो यदि आप लोग यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट हैं या फिर आप लोग प्राइवेट कॉलेज से पास आउट हैं तो भी बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे कवर की। कोई भी अगर आपको यहाँ पे डाउट है तो आप लोग एक बार फॉर्म ओपन करके भी देख लें। आप लोग घर बैठे बैठे भी फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं। बड़ा ही ईजी है फॉर्म फिल करना। लाइक कर दें इस वीडियो को। अगर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे इस वीडियो से मिली है तो सबसे पहले वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर लें। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें। एमपी गवर्नमेंट की हेल्थ डिपार्टमेंट के अंतर्गत हर Vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.